नमस्ते, मेरा नाम डॉक्टर निशान्त यागनिक है, मैं हैड उफ नियूरो सरजरी हूँ मनिपल हॉस्पिटल गुरगाओं में और आज मैं आपसे बात करूँगा वैक पेन, स्पाइन पेन के बारे में आज कल के जमाने में हमारी लाइफस्टाइल इतनी बदल गई है हम इतना टाइम ट्राफिक में स्पेंड करते हैं, हम ज़्यादा तर कम्प्यूटर पे काम करते हैं और हमारा वजन दिरे-दिरे करके बढ़ता है कि spine pain चार में से एक बंदे में होता ही होता है. Spine pain दो टाइप का सबसे common type का pain है, उसमें से एक होता है cervical का pain, जो गर्दन की हड़ी में होता है, और दूसरा होता है कमर का pain, जिसे हम बहुत बार disc problem बोलते हैं. लेकिर आज हम समझते हैं कि ये actually में होता क्या है और होता क्यूं है, और इतना common क्यूं है और इसके लिए करना क्या पड़ता है. Spine pain के मरीज हमारे पास दो age groups में आते हैं, एक बहुत young होते हैं और एक थोड़े से aged होते हैं, 60 के उपर के होते हैं. जो young patients हैं, उनमें cervical का pain या नीचे कमर का pain इसलिए होता है उनकी lifestyle के वज़े से. देखिए, जैसे-जैसे हमारा वजन बढ़ता है और हमारी physical activity कम होती है, हमारी peat के जो muscles हैं, वो weak होते हैं, ढीले पड़ जाते हैं, और दूसरा, हमारे आगे, हमारा वजन जब बढ़ता है, तो हमें इस वजन को support करने के लिए, चलते time, बैठते time, बहुत हद तक support करना पड़ता है हमारी spine को, तो खिचाव करना पड़ता है पीछे से. जिस तरीके से, आपने देखा होगा, कोई pull हो, कोई bridge हो, जिसमें wires लगी हुई है, एक rod को support करने के लिए, उसी तरीके से, हमारी spine अगर एक rod है, तो उसकी support में लंबे-लंबे muscles होते हैं. आप ये समझ लीजे कि वजन के वज़े से, ये beach की rod बार-बार आगे जा रही है, और इसको बार-बार पीछे खीचना पड़ रहा है. बीच में क्या होता है, कि एक point पे काफी हद तक stress आयाता है, और इस stress के वज़े से, जो disc होती है, हमारे हड़ियों के बीच में, वो भी निकल सकती है, और हमारे हड़ियों के अंदर fracture भी हो सकता है. एन्ड रिजल्ट यह होता है कि उसकी nerves में compression होता है, और nerves को का compression बहुत दर्द करता है. Now, second type का young patient हमारे पास आता है, जिसने physical activity over exert कर दी है, खास कर gym में weights उठाते होए. बहुत commonly मुझे पास patients आते हैं जिनोंने एक weight उठाया, suddenly severe sharp pain हुआ, उसके बाद बैड गए, उसके बाद उठ नहीं पा रहे हैं. इतना severe pain होता है कि वो चल भी नहीं पाते हैं. इसको हम acute problem मोलते हैं, मतलब इसमें disc में problem वैसे नहीं थी, हड़ी अच्छी थी, हड़ी strong थी, लेकिन disc में घिसाव की वज़ा से अचानक से burst हो गया है, या tear हो गया है, फट गया है, जिस time सारा material बाहर निकल की अचानक से nerve को दबाता है. second type का और ज़्यादा common type का patient हमारे पास आता है, जो normally 60 के उपर के होते हैं, आपकी family में definitely कोई न कोई होगा, जो complain कर रहा होगा उस उमर में, कि मुझे गरदन में दर्ध है, या read की हड़ी में, नीचे की तरफ, कमर में दर्ध है, इन patients में लंबे समयम चलते हुए, धीरे-धी के लिए body अपने आप हड़ी को जमा रही है, तो इसको बोलते है body का fighting mechanism, लेकिन एक हद तक body fight करती है, उसके बाद यही mechanism fight करने वाला nerves में pain करने लगता है, इन patients में बहुत बार nerve में direct pressure भी नहीं होता, बट जगे इतनी कम हो जाते है nerves के लिए, कि वहाँ पर आने वाला अच् पाता है, इसके वज़े से nerves को portion नहीं मिलता, और that's why ऐसे features भी होते हैं जिसमें patients के pair सुन हो जा रहे हैं, hardly 5 minute भी नहीं चल पा रहे हैं, hardly घर के अंदर भी नहीं चल पा रहे हैं, और pair थंडे पड़ जाते हैं, ऐसे patients normally हमें 60 के उपर के बाद ही मिलते हैं, बाकी हर patient में normal type के pain में cervical pain होता है जिसमें garden में pain होता है, यह pain बहुत बार हाथ में नीचे की तरफ जाता है, current जैसे sensation में, और जब कमर में pain होता है, तो कमर में भी हो सकता है, और नीचे जो हम sciatica बोलते हैं, वो pair में आने वाला दर्ध भी हो सकता है, अब जो याद करने बाली चीज़ है, वो Fairly predict कर सकते हैं कि इतनी दवाई, इतने patient को देखने, इतने time तक देने के बाद, combined with physiotherapy, combined with natural therapies, और posture changes के साथ साथ, हम एक good quality of life patient के लिए ला सकते हैं, pain को बहुत हद तक कम कर सकते हैं, and 80% मेरे patients, चाहे young patients हों, चाहे old patients हों, counselling के साथ over a period of time, दो हफता तो मैं मतलब बोलता हूँ कि इक्सरसाइज ही मत करो, just rest it out, दवाई को काम करने दो, जो muscles में tension है, उसको काम होने दो, धीला पढ़ने दो, and आपके body को तब तक build करो, आपके nutrients बिल्ड करो, और उसके बाद एक phil therapy का phase आता है, and usually, महीने से डेड महीने में, while doing your work, मतलब साथ-साथ में काम करते हुए, हम धीरे-धीरे करके, वही changes reverse करते हैं, जिसके वज़े से आपका pain हुआ है, उससे क्या होता है, कि long term relief मिलता है, सिरफ अभी नहीं कि भई दर्द का दवाई दे दी, और बाद में फिर जाके दवाई हटाई, तो दर्द करने लग गया, इस approach के साथ, almost 80% में, patients में effectiveness आती है, अगर इन 80% में कोई patient है, जिसमें नहीं effective आया, और sciatica का pain है, या चलते हुए low back ache है, तो हम उसमें एक सुन करने का वाला injection अंदर body में लगा सकते हैं, x-ray में देखते हुए, इस injection से बहुत बार ये joints में pain, disc का pain, almost हो सकता है, कभी 2 महीने, कभी 2 साल तक भी, मेरे कुछ patients हैं, जिसमें ये pain वापस आया नहीं है, बहुत बुजर्ग patient में, जिसमें surgery possible नहीं है, और severe pain हो रहा है, और दवाई से नहीं ठीक हो रहा है, तो हम 2 से 3 महीने में बहुत बार injection लगाते हैं, और they are very comfortable, आते हैं अपना सुबह, थोड़ा सा खाना खाके, हम x-ray करते हैं, x-ray में nerve root block लगाते हैं, वो घर चला जाते हैं एक दो घंटे बाद, और उसके बाद हर 2-3 महीने में कभी-कभी आना पड़ता है, because उनमें कोई और choice नहीं है, बच्चे हुए 5% patients होते हैं, जिसमें surgery की जरूरत पड़ती है, और ये पीन के लिए भी होती है, क्योंकि दवाईयां लंबी चली गई हैं, दवाईयों का side effect होता है, kidneys पे, आपके liver पे, आपके पेट पे, आपके खाने पीने पे, रहन सहन पे, और ये जहिलना मुश्किल भी होता है, दवाई के बिना, पीन इतना सिवियर होता है, कि आप ना चल पा रहे हो, आप ना अपनी normal life जी पा रहे हो, आप शादी व्यापे ना जा पा रहे हो, आप अपने routine friends से नहीं मिल पा रहे हो, और ये कोई life नहीं है, इन patients के लिए हम surgery करते हैं, usually हम endoscopic and microscopic surgery करते हैं, we do minimal access surgery, and in the last 5-10 years, 5-10 साल में इसमें काफी advancements आ गई हैं, हमारे results जो हम predict कर सकते हैं, हम बता सकते हैं कि भई, ये करेंगे तो definitely ये होगा, जो पहले possible नहीं था, साथ में हमारे पास spine की reinforcement के लिए replacement techniques आ गई हैं, titanium के replacements आ गए हैं, जिसके वज़े से हम spine को strength दे सकते हैं, और आपको confident feel करवा सकते हैं, अपने walk में, अपने चलन में, तो इसमें एक last चीज़ में आपको जरूर बोलना चाहूँगा, अगर एक spine के patient आप हो, अगर आप चाहदो diagnose कर चुके हो, या doctors के पास जा चुके हो, या आपको लगता है कि मैं को constantly garden में दर्द हो रहा है, lower back में दर्द हो रहा है, तो दो तीन points आपको याद रखने जरूरी है, देखिए, दर्द reversible होता है एक point तक, दर्द एक lifestyle problem है, लेकिन एक हद के बाद, नसें इतनी दबाव में घिस जाती है, इतना damage हो जाता है उसमें, कि nerve का function में खराब हो जाती है, electric current दोड़ना उसमें बंद हो जाता है, जिसके वज़े से तीन problem आ सकती है, पैरों में कमजोरी, कि पैर उठी नहीं रहा है, पैर में कमजोरी लग रही है, दर्द हो या ना हो, पैर चल नहीं रहा है, सुनपन, constant सुनपन होना, खासकर आपके link area में सुनपन होना, और पैरों में जो एक पूरा strip, ऐसे लंबा सुनपन होना, जो जा नहीं रहा है, तीसरी चीज़ पिशाब में रुकावट, कि आप bathroom जा रहे हैं, आप pass करने की कोशिश कर रहे हैं, बहुत जोर लग रहा है, लेकिन pass नहीं हो पा रहा है, अगर इन तीनों चीज़ों में से कुछ भी हुआ, तो आपको immediately, neurosurgeon के पास आना चाहिए, बिकाज ये चीज़ें हम surgery से, जितनी जल्दी reverse करें, उतना chance है कि ये बहतर हो जाए, एक limit के बाद, ये चीज़ बहतर नहीं होती, ऐसा सोचिएगा कि तराजू है, जिसमें आप धिरे-धिरे करके, वजन डाल रहे हैं एक side में, अचानक से last छोटा सा वजन पड़ा, हलका सा slip हुआ, permanent paralysis or damage का chance होता है, that being said, thank you, सुनने के लिए, and hopefully मैंने आपको कुछ useful आज बताया है, and hopefully आप अपने spine pain में, ना तो आपको spine pain होगा, और ना वो उसको device से जादा कुछ जरूद पड़ेगी, ना फेल्थरपी सादा कुछ जरूद पड़ेगी, आप अगर healthy postures के बारे में हमारे पास आएंगे, तुमारे फेल्थरपिस्ट healthy posture कैसे बैठना है, head का position क्या होना चाहिए, computer के सामने, phone देखते हुए क्या position होना चाहिए, इसकी information भी दे सकते है, and hopefully आपको pain हो ही ना, तो बहुत अच्छी बात है, because prevention is always better than cure, so thank you.